जय माता दी बहनों। बहनों और भाइयों, सबसे पहले तो नागपंचमी की हार्दिक शुभकामना। और आज मैं आपको बताती हूँ कि हमारे यहाँ नागपंचमी का त्यौहार कैसे मनाया जाता है। अगर आपको हमारी कहानी सुननी है, कथा सुननी है तो हमारे चैनल पर आप जाइए और पाँच छः दिन पहले मैंने कथा लोड की थी, सुनिएगा जाके। और मैं आपको बताती हूँ कि हमारे वाजपेयी में गुड़ियाँ कैसे मनाई जाती हैं, हिंदू धर्म में गुड़ियाँ कैसे मनाई जाती हैं। जय माता दी। बहनों, ये गुड़िया का त्यौहार लड़की का मायके का होता है। लड़कियाँ अपने मायके आती हैं और धूमधाम से गुड़िया का त्यौहार मनाया जाता है। लड़कियाँ गुड़िया ले जा कर के पानी में डालती हैं और लड़के जो घर के होते हैं वो गुड़िया पीटते हैं। ये त्यौहार गांव में तो बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। गांव में तो एक स्थान बना होता है, वहाँ पर गुड़िया डाली जाती है और जितनी गांव की लड़कियाँ होती है वो गुड़िया डालती है, जितने गांव के लड़के होते हैं वो गुड़िया पीटते हैं जा कर के। और उसी के आसपास तालाब बना होता है, वहाँ लड़कियाँ नहाती हैं, नहा करके नए नए कपड़े पहनती हैं, तब वापस आती हैं तो वहाँ पर सफ़ेद वाली दूब और एक छिप्पल, छिपली का पत्ता होता है, उसको तोड़ करके लाती हैं। और जो भैंस के खूंटे होते, गैया के खूंटे होते हैं, उन पे रखती हैं। फिर नीम और नीम में झूला पड़ा होता है, वो झूला झूलने जाती हैं। ये हमारे यहाँ आज भी होता है। बहुत ही अच्छा त्यौहार है। लेकिन बहनों, आपको अब ये बता दूं कि मैं घर में पूजा कैसे करती हूँ। बहनों, पूजा घर में इस तरह से होती है कि सुबह उठ कर के नहा धो कर के सबसे पहले तो मैं दीवार में चित्र बनाती हूँ, काजल से सात या पांच नाग बनाती हूँ। और एक दिन पहले जो गेहूं चना भिगोया जाता है, उस गेहूं चना से सबसे पहले पूजा करती हूँ। फिर उसके बाद बहनों, घर में खीर बनती है, खीर बनाती हूँ और गेहूं चना उबालती हूँ। और आप जैसे करें, मैं तो इसी तरह से करती हूँ। और जो खाना बनाना है, पनीर की सब्ज़ी बना लीजिए, छोला बना लीजिए, बहुत सारे, बहुत सारी चीज़ें हैं, पूरा खाना बनता है। बहुत ही अच्छा लगता है इस त्यौहार में। फिर उसके बाद जो गेहूं चना उबालते हैं और जो खीर बनती है उससे नाग देवता की पूजा करते हैं, जो चित्र बनाया बनाया है मैंने। और उसके बाद बहनों क्या होता है, जो खाना है, खीर है, जो भी है, भगवान को भोग लगाते हैं, अग्रवासन निकालते हैं, उसमें सारी चीज़ें रख करके गैया गाय को खिलाते हैं। गाय की तो अग्रवासन आप डेली बनाती हैं। इसी तरह से सारी चीज़ें रख करके गाय को खिलाते हैं। फिर उसके बाद बहनों, क्या होता है कि हरे हरे कपड़े पहन करके जो घर की लड़की होती है और बहुत ही अच्छा लगता है जब लड़की हरे हरे कपड़े पहनती है। और हमारे यहाँ बहनों क्या होता है कि ये परंपरा चली आ रही है पहले से कि छः गुड़िया और एक गुड्डा बनाया जाता है। वो गाँव में तो तालाब मिल जाता है, लेकिन बहनों शहर में ये चीज़ तो मिलती नहीं है तो बाहर पानी भरा होता है और पानी में गुड़िया वो जो लड़की होती है घर की वो डाल देती है और जो लड़का होता है वो पीट देता है। अगर अपने घर में ये सुविधा नहीं है लड़की लड़के की, कहीं किसी के यहाँ लड़के ही लड़के हैं, किसी के यहाँ लड़की लड़की हैं तो मोहल्ले की लड़कियाँ हैं, उनसे डलवा करके और लड़के हैं मोहल्ले के उनसे डलवा, उनसे पिटवा दिया जाता है। ये हमारे यहाँ का रिवाज है। और बहनों, बहुत ही अच्छा लगता है इस त्यौहार में। फिर उसके बाद बहनों हमारे यहाँ एक हफ़्ते के बाद सुजियाँ होती हैं और सुजिया में भी मिट्टी खोद करके सुजियाँ बोई जाती हैं। वो वो भी त्यौहार बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। अब मैं अगली बार बताऊँगी कि सुजिया का त्यौहार हम लोग कैसे मनाते हैं। रात में नाग देवता को एक डियाली में दूध रख देते हैं और रात में ये आशा करते हैं कि नाग देवता आ करके हमारे दूध को पिएँगे। इस तरह से ये त्यौहार मनाया जाता है। बहनों, आपके यहाँ कैसे मनाया जाता है कमेंट करके बताइएगा और हमारे चैनल पर जा कर के हमारी कहानी ज़रूर सुनिएगा। पाँच छः दिन पहले मैंने लोड की थी। जय माता दी।